जैसे समझ लीजे पिछले financial year में अगर कंपनी ABC को घाटा हुआ सेल उनकी कम हो गई तो अगर insider चाहे तो मैं हूँ बंदी चाहुजा और यह है पेचेकुट प्रॉपिट अगा पहला YouTube चैनल जो डेडिकेटड है आपके के लिए इस चैनल पर मैं 14-24 तारीक को नए विडियो बनाता हूं जिसमें मैं आपके साथ बात करता हूं आपके इंवेश्मेंट्स, salary management, budgeting, mutual funds, real estate, equity या किसी भी तरह के इंवेश्मेंट के बारे में और यह मैं क्यों कर रहा हूं ताकि आप जादा से जादा यह विडियो देख सके और हर पांच या साथ मिनिट के विडियो में finance के बारे में कुछ नया सीख सके और यह सारी information को use करके अपने investments को अपने finances को और अच्छे से manage करके के अपने financial freedom के करीब जा सके यह सारे विडियो में Hindi और अंग्रेजी दोनों भाशाओं में बनाता हूं यह इसलिए है क्योंकि मेरे जादा से जादा व्यूवर्स इंडिन सब कॉंटिनेंट से हैं तो इन सारे व्यूवर्स को connect करने के लिए Hindi और English भाशा है काफी हो जाती है अगर आप यह विडियो हिंदी में देख रहे हैं बट यूड प्रिफर तो वॉच इन इंग्लिश और आज का विडियो शुरू करने के पहले मैं सबसे जादा शुक्र गुजार हूं हमारे एक loyal viewer का जिनका नाम है निरंजन जी निरंजन जी ने हमें पिछले विडियो के ल निरंजन जी जानना चाहते हैं कि insider trading क्या होता है और insider trading होता कैसे है वह यह चाहते हैं कि मैं अगर हो सके तो पिछले कुछ सालों के या पास्ट के किसी insider trading cases के बारे में भी थोड़ी जानकारी दो तो यह insider trading होता क्या है पेचेक प्रोज यह बहुत simple concept है और यह किसी जमाने मे बहुत बड़ा problematic concept था जो आज की तारीक में हर साल थोड़ा थोड़ा इसका impact कम होता जा रहा है तो सबसे पहले समझते insiders होते कौन है किसी भी company का top level management उसका C-suite मतलब CEO, CFO, CIO, CTO यह सारे जो लोग होते हैं यह बहुत powerful लोग होते हैं company में इनको सारी की सारी information company की सबसे पहल मिलती है समझ लीजे किसी company ने अगर मुंबई के 100 km दूर अगर 500 अकर खरी दी है तो यह बहुत बड़ा financial transaction होता है ऐसा किसी भी transaction के बारे में अगर market में news मालूम पढ़ जा तो इसका impact किसी भी company के share के ऊपर काफी जादा हो सकता है उसके अलावा समझ लीजे अगर किसी particular chartered accountant firm है जिसमें बहुत सारे लोग काम करते हैं और वो एक ABC company की balance sheet बनाते हैं हर public listed company को हर चार महीनों में अपने sale के numbers, balance sheet, profit and loss की statement, government की दो organizations को submit करने पड़ते हैं सबसे पहली और सबसे महत्वपूर्ण organization है SEBI जो सारे के सारे shares के lane देन के व्यापार को regulate करती है और दूसरा है registrar of companies या ROC तो जितने भी chartered accountants हैं जो इन ऐसी बड़ी-बड़ी company के लिए काम करते हैं या जिन बड़ी-बड़ी company के balance sheets बनाते हैं उनके पास काफी information ऐसी होती है जो market में काफी दिनों के बाद release होती है तो ऐसे information का misuse बहुत होता था किसी जमाने में जब shares की trading physical format में होती थी को declare होने के लिए बहुत टाइम लग जाता था क्या मैं कह रहा हूं आज insider trading नहीं होती है नहीं मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं लेकिन आज की तारीक में हर share का लेंदेन जो होता है वो एक pancard के साथ connected है और उस सारा का सारा share का लेंदेन digitally होता है तो आज की तारीक में insider trading का impact पहले company के लोग हो गए इनके पास कोई ऐसी information होती है जो market में declare होने के पहले थोड़ा अगर gap हो तो यह insider लोग पहले ही कुछ बड़ी quantity में share खरीद या बेच कर एक फाइदा कमा सकते हैं जैसे समझ लीजे पिछले financial year में अगर company ABC को घाटा हुआ sales उनकी कम हो गई तो अगर insider चाहे तो numbers declare होने के पहले ही बहुत सारे shares अगर बेच लेते हैं market में panic selling होने के वज़ा से जो और आगे panic selling होने वाली है numbers declare होने के बाद उसका फायदा यह insider पहले ही ले सकता है यह पहले बहुत होता था जैसे मैंने आपको पता है लेकिन आज की तारीक में क्यूंकि हर share की trading एक pancard के साथ और एक digital DMAT account के साथ connected है सबसे पहली बात तो insider trading का impact पहले से बहुत कम हो गया है इसके वज़े से क्यूंकि अब लोगों को डर है अगर आप insider trading के किसी case में पकड़े गए तो आपको बहुत जादा penalty और fine भरनी पड़ती है और क्यूंकि आज की तारीक में सारे transactions भी digital है तो उसको trace करना भी बहुत आस इसके वज़े से सिर्फ impact ही कम नहीं हुआ है insider trading के instances भी पहले से बहुत कम हो गए निरंजन जी मैं आपसे शमा चाहूंगा कि मैं आपके साथ insider trading के पिछले cases के बारे में बात नहीं करूंगा लेकिन इसका भी बहुत महत्वपूर्ण कारण है जैसे मैंने आपको बताया जित होने में काफी दिनों का gap होता था और सेवी के laws पहले इतने strict नहीं थे जितने आज है आज की तारीक में सेवी पूरी कोशिश करती है कि कि किसी भी निवेशकर का या investor का एक भी पैसा वेश्ट ना हो या उनको किसी दूसरे insider trading के वज़े से नुकसान ना हो मैं आशा करता कि आपको आज के वीडियो पसंद आया होगा और आपको समझ आ गया होगा कि insider trading exactly होता क्या है अगर आपको आज के वीडियो पसंद आ है तो इसे प्लीज लाइक कीज़े और अपने सारे सोशल मीडिया चानल्स पर शेयर करना उसे ना भूलेगा उसके अलावा अगर आपको किसी भी तरीके का सवाल हो तो निरंजन जी की तरह आप भी इस वीडियो के नीचे जो कमेंट का सिक्षन है वहाँ पे कमेंट करना ना भूलिए मैं सारे कमेंट जरूर देखूंगा और ऐसा कोई भी आपका कमेंट हुआ जिसके उपर मैं वीडियो बनाकर आपको उसका जवाब देशकूं तो मैं उसका जवाब जरूर दूँगा तो बस आज के लिए इतना ही अब आपसे मुलाकात होगी आने होले अगले वीडियो में तब तक के लिए मुस्कराते रहिए अपने चाहने वालों का ध्यान दीजिए और खुश रहिए कचिंग